अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर लें, बेल वाली नोटिफिकेशन, ऑल नोटिफिकेशन, जिससे आपको मेरे चैनल की सारी नई वीडियो अपडेट मिलती रहें। नमस्कार, अगर आज तक आप आपने अभी चैनल को मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली नोटिफिकेशन ज़रूर दबा लें, क्योंकि नई नई खबरें मैं आपको अपने चैनल पे अपने वीडियो में लाती रहूँगी। तो पूरा वीडियो को देख के जाइएगा बिना स्किप किए, और अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर। सबसे पहले है कि बैंक ऑफ बड़ौदा का खाता एटीएम समेत बिल्कुल मुफ्त मिलती है, छः सर्विसेज है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो आपको खाते में सब्सिडी का पैसा आ रहा है या नहीं आ रहा है कैसे जानेंगे, ये नई खबरें अपडेट हुई हैं। तो आइए खबरें विस्तार से जान लेते हैं कि गैस सब्सिडी का पैसा अकाउंट में आ रहा है या नहीं, घर बैठे कैसे चेक करेंगे। तो चेक करने का सबसे बड़ा तरीका है, आप में से अधिकतर लोगों के घर में एलपीजी गैस कनेक्शन होगा, ऐसे में कई लोग सब्सिडी का फ़ायदा ले रहे होंगे। वैसे तो सब्सिडी का पैसा अब महज तीस से पैंतीस रुपए तक सीमित रहेगा है, लेकिन यदि इसका इतना भी पैसा आपके खाते में आ रहा है तो इसकी जानकारी होना आपके लिए ज़रूरी है। वैसे तो गैस सब्सिडी का पैसा आपने आपके ही संबंधित बैंक खाते में चला जाता है, लेकिन कई बार कई बार बैंक की गलती से पैसा अकाउंट में नहीं पहुंच पाता है। तो अब सवाल यह है कि आखिर कैसे पता लगाएं कि सब्सिडी का पैसा खाते में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो आइए जान लेते हैं। सबसे पहले अपने स्मार्टफोन के ब्राउज़र में W W dot W W W dot my L P G dot in type करें। अब आपको दाहिनी और गैस कंपनियों के गैस सिलेंडर की फ़ोटो दिखेगी, उसमें अपने सर्विस प्रोवाइडर के गैस सिलेंडर की फ़ोटो पर क्लिक करें। इसके बाद एक नई वीडियो खुलेगी जो कि आपके सर्विस प्रोवाइडर की होगी। अब सबसे ऊपर दाहिनी और साइन इन न्यू यूज़र का विकल्प मिलेगा। यदि आपने पहले से अपनी आईडी बना ली है तो साइन इन करें और नहीं बनाई है तो न्यू यूज़र पर क्लिक करके आईडी बना लें। इसके बाद लॉगिन करने पर आपको दाहिनी ओर व्यू सिलेंडर बुकिंग हिस्ट्री, इस पर क्लिक करने पर आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपको किस सिलेंडर पर कितनी सब्सिडी मिली है और कब मिली है। वहीं अगर आपके अकाउंट में सब्सिडी का पैसा नहीं आ रहा है तो आप फीडबैक वाले बटन पर क्लिक करके शिकायत भी कर सकते हो। अगर आपने अपना एलपीजी आईडी को अकाउंट से लिंक नहीं किया है तो आप डिस्ट्रीब्यूटर से मिलकर इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। साथ ही आप one eight double zero two three three triple three triple five पर फ्री में कॉल कर शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। अगली खबर है कि P M J A Y card Ayushman Bharat के लाभार्थियों को तोहफा, अब मुफ्त में मिलेगा कार्ड। आयुष्मान भारत लाभार्थी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना P M J A Y के तहत लाभार्थी अपने पात्रता पीएमजेवाई कार्ड आयुष्मान भारत के लाभार्थियों को जो तोहफा मुफ्त में मिलेगा कार्ड आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पीएमजीएवाई के तहत लाभार्थी अपने पत्र अपने पात्रता कार्ड मुफ्त में खरीद सकते हैं। सरकार ने शुक्रवार को प्रति कार्ड पर लगने वाले तीस रुपए के शुल्क को माफ कर दिया है, जिसका अब लग, अब तक लाभार्थियों को देश भर में सामान्य सेवा केंद्रों सीएससी के तहत ग्रामीण स्तर के ऑपरेटरों को मुफ्त भुगतान करना पड़ता था। हालांकि डुप्लीकेट कार्ड या रिपिट रिप्रिंट जारी करने के लिए पंद्रह रुपये कर को छोड़कर सीएससी द्वारा लाभार्थियों से शुल्क लिया जाएगा। यह व्यवस्था राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएच के बाद आई है। इस योजना के कार्यान्वयन और प्रबंधन के लिए जिम्मेदार सरकारी एजेंसी ने शुक्रवार को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रधान प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत सीएससी के साथ समझौता ज्ञापन एएमयू पर हस्ताक्षर किया। इस ए एमओयू का उद्देश्य पीएमजेवाई के तहत आयुष्मान कार्ड नामक नए पीवीसी लाभार्थियों का कार्ड तैयार करना है। साथ ही इस योजना के तहत सेवा वितरण की प्रक्रिया को सुव्यवस्थित और सुगम भी। सरकार ने कहा कि आयुष्मान कार्ड पीएमजेवाई किसी भी अस्पताल में उपलब्ध होते हैं, हालांकि यह मुफ्त में जारी किए जाते हैं और इसे आगे मुफ्त भी जारी किया जाएगा। एनएच के मुख्य अधिकारी राम सेवक शर्मा कहते हैं कि विशेष पीवीसी आयुष्मान कार्ड की शुरुआत के साथ कागज आधारित कार्डों को पूरी तरह से बदलने के बाद लाभार्थी अब इन्हें आसानी से घर पर रख सकेंगे। जबकि A B P M J A Y योजना के तहत स्वास्थ्य व्यवस्थाओं का लाभ उठाने के लिए कार्ड एक जरूरी आवश्यकता नहीं है। यह रोगियों को स्वास्थ्य सेवाओं की बिना बाधा के मिलते रहने और किसी भी तरह के दुराचार धोखाधड़ी को रोकने के लिए लाभार्थियों की जो पहचान और सत्यापन का तंत्र का हिस्सा है। समझौता ज्ञापन के तहत यह तय किया गया है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए केवल पहली बार आयुष्मान कार्ड जारी करने के लिए कॉमन सेंटर सर्विस सीएससी को ट्वेंटी रुपए की एक निश्चित राशि का भुगतान करेगा। तो आई हो वीडियो पसंद आई होगी। अगली खबर है कि पंचायत चुनाव आरक्षण लिस्ट, पंचायतवार आरक्षण प्रक्रिया कल से शुरू होगी, 15 मार्च को जारी होगी फाइनल लिस्ट, जाने पूरा शेड्यूल। तो खबरें विस्तार से खबरें हैं, ये अभी जारी की गई सूचना है। तो खबरें आइए जान लेते हैं विस्तार से कि पंचायत चुनाव आरक्षण लिस्ट मतलब क्या है कि पंचायत चुनाव को लेकर आरक्षण प्रक्रिया 20 फरवरी से शुरू हो रहे हैं। इस मार्च तक फाइनल कर आपत्ति मांगी जाएंगी। फाइनल आरक्षण 15 मार्च को जारी होगा। इसको लेकर जिला के विकास भवन में ट्रेनिंग दी गई। कानपुर में डीआरडीओ के परियोजना निदेशक के के पांडे, डीसी मनरेगा ए के सिंह, डीआरपीओ कमल किशोर ने आरक्षण को लेकर कार्यशाला में ट्रेनिंग ली। उन्होंने 10 ब्लॉक के नोडल अधिकारी, खंड विकास अधिकारी और दोनों एडीओ को अहम जानकारी दी। डीपीआरओ कमल किशोर ने बताया कि एक ब्लॉक में नोडल मिलाकर चार अफसर तैनात रहेंगे। उनका आरक्षण प्रक्रिया पूरी करने की हर जानकारी दी जाएगी। उनका पूरा डाटा समेत अन्य ब्यौरा दिया जाएगा। आरक्षण प्रक्रिया की लगातार मॉनिटरिंग होगी। सभी ब्लॉकों को हर सुविधा मुहैया कराया जाएगा। शामली जिले में आरक्षण को प्रशिक्षण का आयोजन कलेक्टर सभागार जिलाधिकारी जसजीत कौर के अध्यक्षता में किया गया। आयोजित बैठक में त्रिस्तरीय पंचायत सामान्य निर्वाचन 2021 को संपन्न कराने हेतु समस्त विकास खंड अधिकारी, समस्त विकास अधिकारी एवं कंप्यूटर ऑपरेटरों को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र वार्डों के आवंटन एवं आरक्षण के संबंध में शासनादेश के अनुसार समस्त बिंदुओं पर पीपीटी के माध्यम से प्रशिक्षण दिया गया। प्रशिक्षण के दौरान जिला पंचायत राज अधिकारी आलोक शर्मा ने अवगत कराया कि विकास खंड स्तर से ग्राम पंचायत सदस्यों, क्षेत्र पंचायत सदस्यों एवं ग्राम प्रधानों के पदों के आरक्षण एवं आवंटन में सर्वप्रथम अनुसूचित जनजातियों की स्त्रियों और अनुसूचित जनजातियों, अनुसूचित जातियों की स्त्रियों, अनुसूचित जातियों, पिछड़े वर्ग की स्त्रियों, पिछड़े वर्ग और स्त्रियों स्त्रियों के क्रम में पदों का आवंटन किया जाएगा तथा इसी क्रम में आरक्षण की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो आई होप वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें एवं शेयर भी करें। थैंक्स फॉर वाचिंग. और खबरें इस तरह की देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर ले। Thanks for watching.